दोस्तों, आज हम शेयर कर रहे हैं samosa mathari की रेसिपी। बनाना बहुत ही आसान है। इसमें आपको समोसे और आलू कचौड़ी दोनों का टेस्ट मिलेगा। ये एकदम खस्ता बनते हैं और आप इन्हें 12 से 15 दिन तक स्टोर कर सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। samosa mathari बनाने के लिए एक बाउल में हम ले रहे हैं डेढ़ कप मैदा। मैदे की जगह आप गेहूं के आटे से भी ये मठरी बना सकते हैं। इसमें आधा छोटा चम्मच नमक डालेंगे और एक छोटा चम्मच अजवाइन। अजवाइन को हाथों से क्रश करके डालिएगा तो इनकी खुशबू बहुत अच्छी आएगी और ये पाचन का भी काम करते हैं। आधा छोटा चम्मच जीरा डालेंगे और आधा छोटा चम्मच कलौंजी, जिसे मंगरेल या काला जीरा भी बोलते हैं। एक चम्मच मैंने कसूरी मेथी ली है क्रश करके। मोयन के लिए हम इसमें डाल रहे हैं दो टेबल स्पून तेल। तेल की जगह आप घी भी ले सकते हैं। घी में मठरी और भी ज़्यादा खस्ता बनती है। तो इनको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। रगड़ते हुए मिलाइएगा जिससे आटे में मोयन अच्छे से लग जाए। और देखिए ये मुट्ठी में बनने लगे हैं तो मोयन हमारा एकदम परफेक्ट है। अब मठरी में समोसे वाला टेस्ट देने के लिए मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज के उबले आलू को कद्दूकस करके ले ली है। आलूओं को कद्दूकस करके ही लीजिएगा जिससे कि इनमें आलूओं के बड़े टुकड़े ना रहें। इनको आटे में डाल देंगे। अब समोसे जैसा चटपटा बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक चम्मच अदरक लहसुन मिर्च को क्रश करके ले ली है। साथ में हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर और आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर। इन सभी चीज़ों को हम पहले आटे में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आलू के मॉइस्चर से ही मठरी का आटा गुथ जाता है। ज़रूरत पड़ेगा तभी हम इसमें पानी डालेंगे। तो पहले हम इनको अच्छे से मिला लेंगे। ज़रूरत पड़ेगा तभी हम इसमें पानी डालेंगे। और देखिए ये अच्छे से बाइंड हो गए हैं पर इनका डो नहीं बना है। तो अब हम इसमें एक से दो चम्मच पानी डाल दे रहे हैं और इनको गूंथ ले रहे हैं। ज़्यादा पानी मत डालिएगा क्योंकि इस आटे को हमें रोटी के आटे से थोड़ा सख्त गूंथना है। और देखिए इसमें मैंने सिर्फ दो चम्मच ही पानी डाला था। ये ना तो ज़्यादा हार्ड है ना ही ज़्यादा सॉफ्ट। समोसे का डो होता है ना, उसी तरह से मैंने इनको गूंथ लिया है। अभी हम इनको सेट होने के लिए रख देते हैं और एक साटा तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए एक बॉल में हम ले रहे हैं दो चम्मच घी। घी की जगह ऑयल ले सकते हैं। इसमें दो चम्मच मैदा डालेंगे और इनको अच्छे से मिला लेंगे।
इनको मैंने अच्छे से मिक्स कर ली है। इधर आटा भी अच्छे से सेट हो गया है। तो अब हम इसके दो भाग कर लेंगे और इनको हाथों में मसलते हुए इनकी लोई बना लेंगे। इस तरह से मैंने दो लोइयां बना ली हैं। अब एक लोई लेंगे, इसे सरफेस पे रखेंगे और इनको बेल लेंगे और इनकी एक बड़ी रोटी बेल लेंगे। आलू से आटा गूंथा है तो ये बहुत आसानी से बिल जाती हैं, मैदे की तरह सिकुड़ती नहीं है। और देखिए इनको मैंने इस तरह से पतला बेला है और बड़ा बेला है। अब हम ये साटा लेंगे और इसे रोटी के ऊपर बराबर से फैलाते हुए लगा लेंगे। और अब एक तरफ से उठाएंगे और इसे इस तरह से रोल कर लेंगे। टाइटली रोल करिएगा जिससे कि इनमें एयर बबल ना रहें। और रोल करने के बाद एक बार इनको इस तरह से हाथों से दबा दीजिएगा और थोड़ा पतला कर लीजिएगा। अब चाकू लीजिए और चाकू से इसके छोटे-छोटे पीसेज कट कर लीजिए। मैंने इसे आधी-आधी इंच की दूरी पर काटा है। आप चाहें तो छोटी-छोटी लोइयां बनाकर भी ये मठरी बना सकते हैं, पर इस तरह से एक बार में ढेर सारी लोइयां भी कट जाती हैं और इनमें लेयर्स आ जाते हैं तो मठरी और भी ज़्यादा खस्ता बनती हैं। तो कुछ लोइयां मैंने बना ली हैं। अब एक लोई लेंगे और इसे पूड़ी के बराबर बेल लेंगे। और देखिए इनको मैंने पतला बेला है। पतला बेल कर लेंगे तो मठरी अंदर तक अच्छे से पक जाएगी और एकदम खस्ता बनेंगे। अब इनके ऊपर भी हम थोड़ा सा साटा लगाएंगे जिससे इनकी परतें आसानी से खुल जाएं। अब एक चाकू लीजिए और चाकू से पूड़ी के आधे हिस्से में कट लगा लीजिए। अब कटे हुए हिस्से के एक कॉर्नर को उठाइए और इस तरह से फोल्ड करते जाइए। जैसे हम लेयर्स वाले पराठे बनाते हैं ना, सेम उसी तरह से। और दूसरे कॉर्नर को उठाकर इसके ऊपर चिपका दीजिए। इस तरह से समोसे का शेप आ जाएगा। हल्का सा हम इसे प्रेस कर देंगे जिससे कि ये खुले नहीं। बहुत आसान है इसे बनाना। और देखिए इस तरह से मैंने अभी कुछ समोसे मठरी बनाकर तैयार कर ली है। अब चलिए इनको हम फ्राई कर लेते हैं। तो इसके लिए कढ़ाई में मैंने तेल गरम कर ली है। तेल बहुत ज़्यादा गरम नहीं करना है, मीडियम गरम रखना है और इसमें एक-एक करके ये समोसे डाल देना है। डालने के बाद गैस का फ्लेम लो और मीडियम के बीच में कर दीजिएगा। और जब ये थोड़े सिक जाएं तो इनको उलटते पलटते हुए फ्राई करिएगा।
धीरे धीरे आप देख सकते हैं इनका कलर चेंज होने लगा है और इनकी परतें खुलने लगी हैं। तो धीमी आंच पर ही हम इनको थोड़ी देर और फ्राई करेंगे जब तक कि इनका कलर सुनहरा ना हो जाए। और देखिए इनको फ्राई करने में 8 से 10 मिनट का समय लगा है। इनका कलर गोल्डन हो गया है। तो अब हम इनको निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं इनमें बहुत अच्छा सा कलर आ गया है और ये एकदम खस्ता बने हैं। टेस्ट में ये बिल्कुल समोसे जैसे लगते हैं, पर आप इनको 12 से 15 दिन तक स्टोर कर सकते हैं और जब जी चाहे फ्राई मिर्चें, केचप या चाय के साथ खा सकते हैं। मेहमानों को भी सर्व कर सकते हैं, सभी पूछेंगे कैसे बनाया। तो दोस्तों मठरी तो आपने बहुत तरीके से बनाई होगी, एक बार उबले आलू से ये samosa mathri बनाकर देखिए, सभी को ये बहुत पसंद आएगी। तो चलिए इनको हम तोड़कर दिखाते हैं। और देखिए ये अंदर तक अच्छे से पके हुए हैं, एकदम खस्ता बने हैं। तो दोस्तों ट्राई करिए और रेसिपी ज़रा भी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।